एलो एर्वान आजकल सभी चाहते हैं कि वह अपना ये प्रेडिक्शन या एस्टरोजी खुद करें क्योंकि कई वरी एस्टरोजिस के पास जाके या नुमेरलोजिस के पास जाके वह प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती जो जो चाहते हैं तो मैं आपको आज कुछ ऐसी चीजे सिखाने वाली हूँ आज एक ऐसा प्रेडिक्शन मेत्रड जो बहुत ही एक कुरेट है उसको कहते हैं कौड़ी प्रेडिक्शन मेत्रड इसमें हमें 12 कौड़ियां लेनी होती है और 12 कौड़ियों को हम देखते हैं कैसी हो सबसे पहले हम वे जब लाते हैं तो ख्रिंजिंग करनी होती है सेत से ब्ने के दृ लूपक सब्फा कर सकते हैं इसको फिर हमने जब लुद टेर्स्ट्रूं कि अबशर हो गया और यो हमने इसको कैसे लीज करना थे मांको बताते ही हम किसी के भी पास प्रेंट फियूचर कर सकते हैं तो हमने इसको अपने हाथ में लिया अपनी एणरजी इनगो दी जो भी जिस ईयर पावर को अपमानते हैं उनका नाम लीजिए उनसे प्रेयर कीजिए कि मैं जो भी प्रेडिक्शन कर रहा हूं या कर रही हूं वो मेरा prediction सही हो इसके बाद अब जो भी सीधी कौड़ी आई है सीधी कौड़ी उसको अपने साइट पर कर लेना अब जो भी आपका प्रशन था अगर सीधी कौड़ी का मतलब कि यह आपको answers दे रही हैं और अगर चार कौड़ी आई तो चार कौड़ी का मतलब होता है वो आपका काम सफल नहीं होगा ठीक है या पास में वो काम आपका सफल नहीं होगा अब आप उसको दूसरी बारी कीजिए नाओ तीन कौड़ी सीधी आई नहीं चार इसका मतलब एक दो तीन चार पांच इसका मतलब आपका काम इस बारी सकस्पुल होगा येस प्रेजेट में वो चीज सकस्पुल हो रही है पास में चाहे वो चीज आपकी नेग्टेव जा लेते हैं अब हम फ्यूचर का देखते हैं फ्यूचर का भी आपको बहुत इसी एक वे बताती है प्रेडिक्शन का अगर थीज आपकी इवन नंबर में आरी है तो मतलब फेल शेंटेश्ट का लेंदर रही है की नेट रही है लेते हैं अयुदा गर्यूचर का आपको विश्ट का बिदैश्ट नेटावर्यूचर का बाताते हैं ये त तो आपको बहुत महनत के साथ आपको काम बनेगा अगर नहीं तो वो चीज आपकी नहीं सफल होगी इसमें हमारे आ रहे हैं 10 कौडिया जो से दिया रहे हैं तो इसका मतलब आने वाले टाइम के हैं वो काम सफल नहीं होगा तो आप उस काम को छोड़ के कोई और डिरेक्शन म आपको यहीं बताते हैं और इस इस वेरी इसियस वे और बहुत एकुरेट वे हैं आपको अपने प्रोडेक्शन करने का थेंक यू सॉमच